आज हम लोग हाव टू का करेक्ट यूज जालेगे वैसे तो हाव टू का जो है हिंदी होता है कैसे या किस प्रकार किस तरीके से एटीसी ओके अगर हिंदी सेंटेंस हम लोग लिख ले तो ज्यादा कंसिप्ट किलियर हो जाएगा जैसे मैं अंगरेजी बोलना जानता हूँ इस संतेंस पर पहले ध्यान दीजेवटा करें कि मैं अंगरेजी बोलना जानता हूँ मतलब अंगरेजी कैसे बोली जाती है, यह मुझे पता है, चुकि इंगलीस बोलने का कुछ रूल होते हैं, नियम होते हैं, जिसके तहत इंगलीस बोली जाती है, तो करें कि मैं इंगलीस बोलना जानता हूं, अगर कोई कहें कि मैं किरकेट खेलना जानता हूं, मतलब किरकेट खेलने का कुछ rules होते हैं, ऐसा नहीं, कि बैट ले लिजे, आब बाल ले लेजिए, जा कर खेलना सुरू कर दीजे, कीटना सकर, डालेंगे कि लीकर, यह पता है। इसलिए हो चाय बनाना जानता हूं, या मैं चाय बनाना जानती हूं, मतलब how to का मतलब क्या हुआ, कि जो action कह रहा है कि जानना, चाय बनाना जानता हूं, किरकेट खेलना जानता हूं, फुटबॉल खेलना जानता हूं, योगा करना जानता हूं, मतलब उस action का कैसे अंजाम दिया जाता है यह आपको पता है, so, हम लोग यूज़ करते हैं, how to का, okay, for example, इसको पहले हम लोग translate कर ले, एक जगे और ध्यान देने बटा, यहाँ ताहती है लगा है, मतलब simple present tense है, तो बनाईए simple present tense पर, कहेंगे, I know how to, as speaking this, चुकि हम लोग grammar भी पढ़ रहे हैं, और spoken भी, यानि कि two in one हम लोग study कर रहे हैं, इसलिए एक जगे और आपका ध्यान में खिचना चाहूंगा, okay, ध्यान दीजिए, जैसे यहाँ कहा रहा है, कि two, और यह क्या है, तो action verb है, तो action verb के पहले अगर two लग जाता है, तो action verb क्या हो है, noun बन जाता है, okay, मतलब infinitive हो जाता है, हम चाहें तो जो है, इसको जीरंट पर भी बना सकते हैं, कैसे, तो ध्यान दीजिए, कहेंगे I know as speaking English, ध्यान दीजिए, यहाँ पर क्या हो गया, तो speak, action verb में ing लग गया, तो यह जीरंट हो गया, तो यहाँ पर से क्या हो गया, how to जो है, हट जाएगा, ओके, मतलब यह दूसरा रूल हो गया, कि आप जो है, जीरंट के तहत भी बना सकते हैं, और infinitive के तहत भी बना सकते हैं, this is the rule of the grammar, ओके, मतलब एक जगे और ध्यान देना है, कहां ध्यान देना है, तो यह tense, simple present tense है, अभी मैंने बता रहा था, और subject क्या था, आई था, ओके, तो आपको मैंने बताया था, कि simple present tense में subject के अनुसार, वर्ब में changing आता है, मतलब अगर he, see, it, यह और कोई एक नाम रहे, तो वर्ब में एस या इस लगाते हैं, और बाकी सब के साथ कुछ नहीं, कोई changing नहीं होता है, यानि कि पुल्डल अगर subject हो जाए, तो no changing in the verb, यह मैं पढ़ा चुका हूँ, आप लोगो simple present tense में, तो यह सारा concept clear करना है, concept clear हो जाए, तो इस पर बहुत सारे sentences बनेंगे, द्यान दीजे, जैसे, अगर कहा जाए, कि वहाँ, same sentence में लिखूँगा, ताकि concept clear हो, वह अंग्रेजी बोलना जानती है, द्यान दीजे तो, कोई changing है, सिर्फ और सिर्फ क्या हुआ है, तो subject change है, मतलब यहाँ वहाँ आ गया है, और यहाँ पर मैं है, यही changing है, बाकि सब चीज सेम है, चुकि उपर वाले में अंग्रेजी है, यहाँ भी अंग्रेजी है, यहाँ बोलना है, यहाँ भी बोलना है, यहाँ जानता तो, यहाँ जानती, subject का नुसर हो गया, simple present tense है, मैं इसलिए बता रहा हूँ, चुकि यहाँ पर आई के साथ no में कोई changing नहीं है, लेकिन यहाँ पर changing आएगा, कैसे आगा तो ध्यान देजीए, यहाँ आप c कर देंगे, c no में एस लगा देजी, मतलब c knows how to speak English, अगर आप infinitive के तहत बना दिये तो to लग गया, अगर आप gerund के तहत बनाते हैं, मतलब gerund के मदद से बनाते हैं इसी sentence को, तो क्या बनेगा? c knows, यहाँ तक सेम आएगा, उसके बाद के आगा है, एस्पीक में इंग लग जाएगा, c knows, speaking English, मतलब एक ही sentence को मैंने दो तरह से बनाने का तरीका बटाया, अब इस पर बहुत सारे sentences आप बना सकते हैं, क्यूंकि आपका concept किलियर हो गया, अगर concept किलियर हो गया, तो sentence तो बनना एक दम सभाविक है, लाजमी है, हाईए हम लोग प्रेक्टिस करते हैं, और भी sentence बना करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, अगर सब्सक्राइब करते हैं,